हाय फ्रेंड्स, Neeta ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए ट्रेडिशनल स्टाइल पंजाबी छोले कैसे बनाए जाते हैं ये रेसिपी लेकर आए हैं। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, इसमें हमें मसाले पीसने की भी कोई झंझट नहीं होती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखते हैं छोले कैसे बनाए जाते हैं। ये हमने 250 ग्राम छोले ले लिया और हमने दो से तीन पानी इसे अच्छी तरह धो लिया था और इसे हमने ओवरनाइट भीगने के लिए छोड़ दिया। इसमें हमने भिगाते समय आधा टीस्पून बेकिंग सोडा डाल दिया था। बेकिंग सोडा डालने से बहुत ही बढ़िया छोले फूलकर तैयार होते हैं। कम से कम सात से आठ घंटे छोले फुलाना जरूरी होता है। छोले फूलकर तैयार हो गए हैं। अब हमने इसका पानी निकाल दिया है और इसे हमने छोलों को कुकर में डाल दिया और एक टीस्पून इसमें हमने नमक डाल दिया है। और ये हमने एक पोटली तैयार कर ली है। इसके अंदर हमने दो टीस्पून चाय पत्ती डाला है। इससे क्या होता है कि बहुत ही बढ़िया कलर आता है छोलों पे। या तो आप दो टी बैग्स भी डाल सकते हैं इसकी जगह पे। अब हम पानी डाल देंगे। इतना सफिशियंट पानी डालना है कि छोले गलकर अच्छी तरह तैयार हो जाए। छोले डूबते तक हमें पानी डालना है। हमने चार कप पानी डाल दिया है और इसे हम पाँच से छः सीटी आते तक पकने देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए लो फ्लेम पे रखेंगे। इससे क्या होगा कि छोले बहुत अच्छी तरह पककर तैयार हो जाएँगे। इसका हम ढक्कन कवर कर देते हैं और हम छोलों को पकने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए छोले पककर तैयार हो गए हैं। हमने ढक्कन हटा दिया। चेक कर लेते हैं कि कैसे पके हैं। पोटली को हटा दिया हमने। हम छोला मैश करके देखते हैं। देखिए कितने आसानी से छोला मैश हो रहा है। इसी तरह से छोले पकना चाहिए। अब हम इसका पानी अलग कर देंगे और छोले अलग कर देंगे। पानी को फेंकना नहीं है, इसे हम ग्रेवी में डालेंगे। हमने एक कढ़ाई ले ली है और इसमें हमने दो टेबल स्पून तेल डाल दिया। तेल गर्म हो गया है। दो बड़ी इलायची डाल देते हैं और ये हमने दो बड़े साइज के प्याज ले लिया है, ये डाल देते हैं। पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है। और ये हमने दो से तीन टीस्पून अदरक के जुलियंस तैयार कर लिए हैं। पतले पतले स्लाइस में कट करना है, इससे बहुत ही बढ़िया सब्जी में स्वाद आता है। और प्याज को हम हल्के गुलाबी होते तक भून लेंगे, बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। देखिए हल्के हल्के गुलाबी हो गए हैं प्याज। हमने एक टमाटर की प्यूरे बनाकर तैयार कर ली थी, इसे डाल देते हैं। और एक बड़ा टमाटर हम स्लाइस करके डालेंगे। अगर छोटा टमाटर है तो आप दो डालिए। और इसे अच्छी तरह मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें मसाले डाल देंगे।
एक टीस्पून हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर और एक टीस्पून हमने नमक डाला है। आप ध्यान रखिए कि हमने पहले भी छोले पकाते समय ध्यान, इसमें हमने नमक डाला था, तो आप ध्यान से नमक डालिए। इसे अच्छी तरह तेल छूटते तक मसालों को भून लेते हैं। बहुत ज़्यादा हमने मसाले नहीं डाले हैं, आपने देखा बहुत ही बढ़िया सब्जी बनकर तैयार होती है कम मसालों में। देखिए मसाले भून गए हैं, अब छोले डाल दिया हमने और छोलों को अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। और आधे छोलों को हम मैश कर लेंगे, या तो आप चम्मच से कर लीजिए या मैशर से कर लीजिए। इस तरह से छोलों को मैश करने से आधे छोले हम मैश कर लेते हैं। ग्रेवी का बहुत ही बढ़िया स्वाद आ जाता है और ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी भी हो जाती है। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और हमने जो पानी अलग किया था छोले से वो डाल देते हैं। अगर आपको ज़्यादा पानी डालना है, ज़्यादा ग्रेवी बनाना है तो आप दूसरा पानी भी डाल सकते हैं थोड़ा। वैसे इतनी सफिशिएंट ग्रेवी है। अभी हम इसे 10 से 12 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे। इससे और थोड़ी ग्रेवी कम हो जाएगी, लेकिन हमें उतनी ही रखना है। बहुत ज़्यादा ग्रेवी अच्छी नहीं लगती है। इसे हम ढक्कन कवर करके पकने देंगे। इससे क्या होगा कि छोले और ग्रेवी में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। 12 मिनट हो गए हैं लो फ्लेम पे पकते हुए। ढक्कन हटा देते हैं और अब हम इसमें गरम मसाला और अमचूर पाउडर डालेंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। हमने एक टीस्पून अमचूर पाउडर ले लिया है और एक टीस्पून ही गरम मसाला डाल देंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अमचूर पाउडर की जगह आप अनारदाना का, जो सूखे अनारदाने का पाउडर आता है वो भी डाल सकते हैं या इमली का पानी भी डाल सकते हैं। अब इसके साथ में हम पाँच मिनट के लिए ढक्कन कवर करके लो फ्लेम पे फिर से पकाएंगे। इससे क्या होगा कि अनार, ये जो हमने अमचूर पाउडर डाला है और गरम मसाला, बहुत अच्छा स्वाद आ जाता है। पाँच मिनट हो गया है, देखिए तेल भी ऊपर आ गया है, बहुत ही सुंदर कलर आ गया। इसे हम मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसमें बहुत ही एक अच्छा तड़का लगाकर तैयार करेंगे और हम इसके ऊपर डालेंगे। इससे क्या होगा, छोलों का दस गुना स्वाद बढ़ जाता है। या तो आप छोलों को ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है छोलों से।
हम अब तैयार करते हैं, तड़के की तैयारी कर लेते हैं। एक हमने तड़का पैन ले लिया है और एक टेबल स्पून इसमें हमने तेल डाल दिया। और ये हमने लहसुन ले लिया है बारीक बारीक कट करके, सात से आठ कलियों को बारीक कट कर लिया है। आप या तो कुचल के डाल लीजिए। एक पिंच हमने हींग डाल दिया है, ऑप्शनल है भी हींग डालना, आपको डालना है तो डालिए वरना स्किप भी कर सकते हैं। और चार हम हरी मिर्च ले लेंगे, इसको हमने चीरा लगा लिया है बीच में से, ये डाल देते हैं। इसका भी बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है हरी मिर्च का, तड़के में डालिए। इसे भी हम थोड़ा सा भून लेते हैं। और अब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। हमने आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ले लिया है, ये डाल देते हैं। और लाल मिर्च को भी अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम बंद कर दिया है। अब ये तड़का तैयार है छोले के ऊपर डालने के लिए। हमने छोलों को एक सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और इसके ऊपर से हम तड़का डालेंगे। देखिए कितना मज़ेदार तड़का है, कितना सुंदर दिख रहे हैं छोले की सब्जी। इसी तरह आप तड़का जरूर लगाइए तो बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। हमने छोले की सब्जी को भटूरे के साथ में सर्व किया है। आप चाहे तो पूड़ी या नान के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। छोले की सब्जी बहुत ही बढ़िया बनी है और इसके साथ में भटूरे, वाह क्या बढ़िया लगते हैं। इसी तरह आप छोले की सब्जी सब्जी बनाइए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। धन्यवाद।